पिछले episode में आपने देखा कि अनन्या के पापा शंकर सऊदी अरब से अचानक घर आ गए थे। वहीं अनन्या ने अपने पापा को वंशिका और रजनी की कोई भी बात नहीं बताई थी। अपने पापा के आने से अनन्या बहुत खुश थी। वहीं रजनी और वंशिका भी उसके साथ अच्छा बनने का नाटक कर रही थी। एक दिन वंशिका अनन्या को अपने साथ पार्टी में ले जाती है और उसे शराब पिला देती है। फिर छोटी ड्रेस पहनी हुई अनन्या नशे की हालत में एक लड़के के साथ घर आती है। अब आगे। अनन्या इतनी नशे में थी कि उसे ढंग से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था और उस लड़के ने उसका हाथ पकड़ा हुआ था। हे भगवान, ये अनन्या ने क्या पहन रखा है और नशा भी कर रखा है?
कौन हो तुम? अंकल, मैं अनन्या के साथ पार्टी में था, पर इसने इतना ज़्यादा नशा कर लिया कि इसे होश ही नहीं था, इसीलिए घर छोड़ने आया हूँ।
देखिए तो कितनी बेइज्जती करवा के रख दी है इससे अनन्या ने।
अंकल आंटी, आप इसे संभाल लो, मैं चलता हूँ।
वो लड़का वहाँ से चला जाता है। वहीं रजनी ने अनन्या को पकड़ा हुआ था। देखो तो कितनी बदबू आ रही है इसे, कोई होश नहीं है।
न जाने कहाँ गुल खिलाकर आई है। ये मेरी बेटी ऐसी है, मुझे यकीन ही नहीं हो रहा कि ऐसा भी कर सकती है।
अरे ये सब बात बाद में करना, पहले मेरी मदद करो, इसे कमरे तक तो छोड़कर आए। शंकर उसे कमरे तक छोड़ आता है और अनन्या वहीं बेड पर पड़ी रहती है। थोड़ी देर में वंशिका भी भागती हुई आ जाती है। मम्मी, पापा, अनन्या घर आ गई है क्या? मैं कब से उसे पार्टी में देख रही थी, लेकिन वो तो मिल ही नहीं रही थी। क्या मतलब है? तुम दोनों तो साथ में गए थे ना, फिर वो? हाँ मम्मी, मैं गई तो थी, लेकिन वहाँ जाते ही अचानक से वो अलग हो गई, पता नहीं कहाँ चली गई थी।
वो यही है, लेकिन वो पार्टी से गई कहाँ थी?
मुझे नहीं पता पापा, मैंने उसे एक लड़के के साथ देखा था। ये वही लड़का होगा जो इसे घर छोड़ने आया था।
मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, अनन्या ऐसा कैसे कर सकती है?
पापा, अब मैं क्या ही बताऊं आपको कि अनन्या क्या क्या कर सकती है। हाँ जी, वो तो हम कुछ बोलते नहीं है उसके बारे में, ताकि आपको ये न लगे कि मैं उसके साथ सौतेला व्यवहार कर रही हूँ।
मैं कुछ समझा नहीं।
पापा, अनन्या तो पार्टी में जाती रहती है और ज्यादातर बार वो नशे की हालत में ही होती है और हर बार उसे कोई ना कोई छोड़ने आता है। ये कभी घर पर टिकती ही नहीं है। ये तो बस आप आए हुए हैं इसीलिए इतने दिन से घर पर थी। हाँ पापा, और जैसा कि आप सोच रहे हैं ना, वंशिका सिंपल है, सीधी है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
तो तुमने मुझे ये सब पहले क्यों नहीं बताया?
क्या बताती, उसकी सौतेली माँ जो हूँ, आपको तो लगता कि मैं आपकी सगी बेटी से भेदभाव कर रही हूँ।
ऐसा नहीं है, मुझे बताते तो मैं समझ जाता और अनन्या को भी अच्छे से समझाता।
बस पापा रहने दो, ये तो क्या क्या गुल खिलाती है, बाहर के लोगों से ही पूछो। आप तो बाहर देश में रहते हैं, यहाँ इस लड़की की इतनी बदनामी हो गई है, न जाने इसकी शादी भी कैसे होगी।
मुझे तो घिन आ रही है अपनी बेटी से, नफरत हो रही है।
पापा परेशान मत होइए, कल जब अनन्या सुबह उठ जाएगी तो आप उसे समझा देना।
बिल्कुल नहीं, मुझे इस लड़की से कोई बात नहीं करनी, मैं तो सुबह इसके उठने से पहले ही चला जाऊँगा।
नहीं नहीं, ऐसे मत करिए, इसे समझा कर जाइए, वरना पीछे से ये हमें बहुत परेशान करती है, बहुत मुश्किल हो जाता है इसे झेलना।
ये सब तुम देखो।
मैं क्या देखूं, ज्यादा से ज्यादा तो बस मैं इसकी शादी करवा सकती हूँ,
तो फिर कर दो कोई लड़का देखकर।
लेकिन आपके बिना मैं कैसे इसकी शादी कर दूं?
मैं दोबारा इस लड़की से ना बात करूँगा, ना ही इसकी शादी में आऊँगा।
तुम बस कोई भी लड़का देखकर इसकी शादी कर देना।
ये सब होता देखकर मन ही मन वंशिका और रजनी बहुत खुश हो रहे थे, क्योंकि जैसा उन्होंने सोचा था बिल्कुल वैसा ही हो रहा था। क्या आप यकीन के साथ कह रहे हैं? क्या मैं अपनी तरफ से लड़का देख लूं इसके लिए या नहीं?
जब कह दिया ना, देख लो। बार बार मेरा दिमाग मत खराब करो, मैं सोने जा रहा हूं।
शंकर वहां से चला जाता है क्योंकि उसे अनन्या पर बहुत गुस्सा आ रहा था और वहीं अनन्या नशे की हालत में पड़ी हुई थी। <laughs> देखा मम्मी, प्लान हमारा काम कर ही गया। हाँ बेटा, मैं बहुत खुश हूँ। जैसा सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ है। अब तो पापा को इस लड़की से नफरत हो गई है। अब ऐसी जगह इसका रिश्ता तय करूंगी कि सारी उम्र दुख पाएगी। हाँ मम्मी, अब तो पापा इससे कभी बात भी नहीं करेंगे। मजा आ गया सच में। रजनी और वंशिका अपनी इस जीत पर बेहद खुश थे। वहीं अगली सुबह शंकर जल्दी एयरपोर्ट के लिए निकल जाता है। सुबह जब अनन्या उठती है तो अपनी हालत देखकर हैरान रह जाती है। ये क्या, ये मैंने कैसे कपड़े पहने हैं? मैं अपने कमरे में कब आई? असल में नशे के कारण अनन्या को कुछ भी याद नहीं था। अनन्या जल्दी से कमरे से बाहर जाती है और वहां वंशिका और रजनी बैठे होते हैं। आ गई मैडम, देख तो इसका हाल। माँ, वंशिका, ये ऐसे कपड़े मुझे किसने पहनाए हैं? तुम्हें क्या लगता है? ये ड्रेस तो वंशिका की है ना? कल क्लब में तुमने मुझे शराब पिला दी थी, है ना? हाँ बिल्कुल, जैसा तुम सोच रही हो वैसा ही है। मैंने तुम्हें शराब पिलाई और तुम्हें ऐसे कपड़े पहना दिए। लेकिन क्यों? तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? ऐसा इसीलिए किया था कि पापा की लाडली से पापा नफरत करने लग जाएं। <laughs> सही कहा मम्मी। इसका मतलब पापा ने मुझे ऐसे देख लिया? बिल्कुल, हमने दिखा दिया। ये सब तो हमारा प्लान था। तभी अनन्या रोती हुई नीचे बैठ जाती है। ऐसा क्यों किया आपने मेरे साथ? मेरी जिंदगी में मेरे अपने पापा ही तो थे और आपने उन्हें भी मेरे खिलाफ कर दिया। बिल्कुल करना ही था। अब कोई भी तुम्हारे साथ नहीं है। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं पापा से बात करती हूँ। कहाँ है वो? वो तो चले गए, तेरी वजह से सुबह जल्दी निकल गए। तभी अनन्या अपने पापा को फोन करती है, लेकिन उसके पापा बार बार उसकी कॉल काट रहे थे। क्या हुआ, फोन नहीं उठा रहे ना पापा? <laughs> उठाएंगे भी नहीं। ऐसा क्यों किया आपने मेरे साथ? आखिर क्या बिगाड़ा है मैंने आप लोगों का? क्यों दूर कर दिया पापा को? ताकि तू अच्छी जिंदगी ना जी सके। और सुन, तेरे लिए लड़का देख रही हूँ शादी के लिए, तैयार रहना। मुझे सिर्फ पापा से बात करनी है, फ्लाइट शाम को है, तब तक मैं उनके पास पहुंच जाऊंगी। तभी अनन्या भागकर अपने कमरे में जाती है और कपड़े बदलती है। वो फ्लाइट से पहले अपने पापा के पास जाना चाहती थी। वो जैसे ही बाहर जाने लगती है, वंशिका उसका हाथ पकड़ लेती है। तुमने ये सोच भी कैसे लिया कि तुम्हें हम घर से बाहर जाने देंगे? मुझे छोड़ो प्लीज। अनन्या उसे धक्का देने लगती है। तभी रजनी अंदर से दरवाजे पर ताला लगा देती है। अब जाकर दिखा। माँ, मैं हाथ जोड़ती हूँ, मुझे जाने दो प्लीज, मुझे जाने दो। ऐसे कैसे जाने दें? अगर ऐसे ही करना होता तो इतना प्लान क्यों बनाते? चुपचाप जाकर बैठ जा। नहीं, मुझे पापा से मिलना है, मुझे उनसे बात करनी है। तभी रजनी उसे जोर से तमाचा लगाती है। चुप, कह दिया ना, नहीं जाना तो नहीं जाना। घर में बहुत काम पड़ा है, जाकर काम कर ले। अनन्या रोते हुए घर का सारा काम करने लगती है। वो कम से कम सौ बार अपने पापा को फोन और मैसेज कर चुकी थी, लेकिन अब तो उनका फोन भी बंद हो चुका था। प्लीज मुझसे बात करो पापा, प्लीज मुझसे दूर मत हो। ऐसे ही कुछ दिन और बीत जाते हैं और अनन्या दिन ब दिन दुख में डूबती जा रही थी और अपने पापा से बात करने की उसकी हर कोशिश नाकाम हो रही थी। एक दिन रजनी के पास शंकर की कॉल आती है और अनन्या को पता लग जाता है। माँ, पापा को बोलो ना मुझसे बात करे। रजनी उसे चुप रहने का इशारा करती है। प्लीज माँ, मेरी बात करवा दो। लेकिन रजनी उसकी बात को अनसुना कर देती है। तभी अनन्या उसे फोन छीनकर बात करने लगती है। हेलो पापा, प्लीज, जैसा आप सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है। उस दिन। तभी उसके पापा कॉल कट कर देते हैं। तेरी हिम्मत कैसी हुई मुझसे फोन लेने की? तेरा दिमाग ठीक तो है ना? मुझे पापा से बात करनी है, उन्हें कहो ना मुझसे बात करे प्लीज। नहीं करते वो बात, फोन छीनने से भी बात नहीं करेंगे, समझ में नहीं आता तुझे? तभी रजनी उसे जोर से धक्का दे देती है और वो गिर जाती है। बेचारी अनन्या अपने पापा से बात करने की हर कोशिश करती है, लेकिन कुछ भी नहीं हो पाता। वो दिन ब दिन सिर्फ रोती रहती है और घर का काम करती रहती थी। कुछ दिन बाद, मम्मी इतने दिन हो गए हैं, आपको अनन्या के लिए कोई लड़का मिला कि नहीं? तुझे बताने ही वाली थी, मिल गया है इसके लिए लड़का तो। ओ अच्छा, तो ठीक है, फिर जल्दी से शादी करके भेजो इसे यहाँ से। ये कर तो लेगी ना शादी? अरे बिल्कुल करेगी, ऐसे कैसे नहीं करेगी? नहीं करेगी तो यहाँ इसका जीना हराम हो जाएगा। <laughs> बोलो अनन्या, चुप क्यों हो? तुम्हें शादी से कोई दिक्कत तो नहीं है ना? अनन्या चुपचाप सफाई कर रही थी और कोई जवाब नहीं देती। चुप्पी का मतलब हाँ ही होता है। असल में अनन्या इतनी दुखी हो गई थी कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि उसकी शादी कहाँ और किससे हो रही है। वैसे मम्मी, लड़का क्या करता है? बहुत अच्छा काम है उसका। ऐसे मैं इतनी तो बुरी नहीं हूँ, अच्छा लड़का देखा है, बिजनेस है उसका खुद का। चलो कोई बात नहीं, वैसे शादी का क्या प्रोग्राम करना है? इतने पैसे नहीं है मेरे पास, मंदिर में शादी करवा के भेज दूंगी इसे। लड़का भी अकेला ही है, उसके माँ बाप नहीं है, बस अपना कमाता है खाता है। तो ठीक है मम्मी, जल्दी से आप मुझे मुहूर्त निकलवा दो। इस जैसी मनहूस के लिए मुहूर्त की क्या जरूरत है, बस लड़के को बोल देती हूँ दो दिन बाद ही मंदिर पहुंच जाएगा, बस वहीं से शादी करके भेज दूंगी। दो दिन बाद वंशिका और रजनी अनन्या को तैयार करके मंदिर ले जाते हैं। वहां पर लड़का भी शादी के लिए तैयार होकर आया था। तो ये है हमारे जीजा जी, आकाश जी। हाँ यही है, मैंने पंडित जी से बात कर ली है, सारी तैयारी हो चुकी है। जीजा जी कैसी लगी आपको हमारी बहन?
मुझे अनन्या की फोटो दिखाई थी, मुझे ये पसंद है, लेकिन क्या मैं अनन्या को पसंद हूँ?
आप ही पूछ लीजिए ना इससे।
अनन्या, क्या मैं तुम्हें पसंद हूँ? तुम्हें पता है ना कि मैं क्या काम करता हूँ? मैं फ्रूट सब्जी का ठेला लगाता हूँ।
ये बात सुनकर अनन्या हैरान हो जाती है। तो क्या अनन्या शादी के लिए मना कर देगी या फिर अपने जीवन का बलिदान दे देगी? क्या होने वाला है आगे, देखते रहिए अमीर बहन VS गरीब बहन का अगला।